वेलकम टू स्वास्ते काट आज आपको डिफरेंट वराइटीस की काट दिखाते हैं स्टार्टिंग करते हैं इस वाइट और एक्वा फिनिश की काट के साथ इसमें ये बाइक से टो करने वाली काट है इसकी भी काफी डिमांड आ रही थी इसके एक मैं कम्प्लीट वीडियो आपसे शेर करूँगा वरकिंग टॉप पे दो बर्नर, एक फ्रायर, कुछ कंटेनर्स नीचे काफी स्टोरेज स्पेस होता है और एक ओवरहेड स्टोरेज होता है दिस्पोजेबल साइट अब के लिए हर काट में ये दो स्टोरेज होते है इन सेकेंड काट हमारी ये मोमोस के लिए है इसपे बैकलेट मेन्यो बोर्ड, थ्री साइड लाइट बोर्ड है ये देखिए ये आपका स्टील में बना हुआ है सेम वर्किंग टॉप इसपे भी है एक फ्रायर, दो बर्नर, कुछ कंटेनर्स हर काट में फोल्डेबल शेल्फ होती है हमारी शेल्फ में हम हिंजेस यूज नहीं करते हिंजेस में अक्सर प्रॉबलम आती है कि उनकी वेल्डिंग टूट जाती है और गंदगी काफी होती है ये देखिए विदाउट हिंजेस फ्रेज शेल्फ है हमारी अगली काट पे चलते हैं ये एक चाप के लिए है उपर देखिए कितना क्लियर नेम बोर्ड है आपका देन एक उपर लो साइन बोर्ड हो गया तीनो साइड ग्लास प्रोटेक्शन है चाप के लिए इसमें भी फोल्डेबल शेल्फ है इस काट की थोड़ी यूनिक चीज है कि इसका रोटेटिंग बार्बिक्यू है इसका लॉक हटाने के बाद एक सिंपल पुश के बाद आपका जो बार्बिक्यू है वो बाहर चल रहता है और जब काम हो गया आप इसे दुबारा से पुश करके अंदर की तरफ रोटेट कर सकते हैं हमारे पास काफी कलर ओफ्शन्स होते हैं जिन में से आप चूस कर सकते हैं ये फूर्थ काट हमारी हो गई छोले चावल, राजमा चावल, कडी चावल जो इस तरीके का काम करते हैं लंच के लिए शाम को वो चाइनिस प्लैटर का काम भी कर सकते हैं इस पे ये आपकी बैन मेरी आ गई एक फ्रायर भी हो गया एक एडिशनल बर्नर हो गया नीचे में सेम जैसा बताया था मैंने स्टोरेज होता है और उपर एक ओवरहेड स्टोरेज डिस्पोजेबल के लिए जिस भी साइज और कलर आप्शन्स में चाहिए आपको सब अविलेबल है हमारे पास मेभी वो लोहे की काट हो MS में बनवाना हो या स्टील में हो लाइटिंग ओप्शन्स हो गया मेन्यू बोर्ड हो गया जैसी आपकी ज़रुत है उसके अकॉर्डिंग हर तरह की काट हम बनाते हैं